पूवी के स्टार्ट में हमें एक लड़की एमा को दिखा जाता है जो के विंडो से एक एट को देख रही थी जो के पानी में डूप रही है ये यहाँ पर कोई भी इमोशन्स शो नहीं करती दरासल उसको इस कैट के डूपने का कोई भी डूख नहीं हो रहा था और नहीं ये ये सोचती है कि ये इस कैट को पचाने के लिए जाए इसके बाद हम देखते हैं कि ये अपने फादर के साथ रहा करती थी और ये प्रेकफास्ट करते हुए अपने फादर से बात करती है तब ही इसकी एंट इसके खर पर आती है जो एमा की नियू बेबी सिटर के बारे में बात करती हैं. एक्शुनि में एमा की जो फर्स बेबिसिडर थी यानि कि उसके घर में उसकी देख बाल क्या करती थी उनका एक्सिडन्ट हो गया था और कोई भी नहीं जानता था कि उनका एक्सिडन्ट कैसे हुआ और अब एमा की आठ ने उसके लिए नियू बेबी सिटर ढूंडी है अब जब ये दोनों बातें कर रहे होते हैं तो एमा इनको डेट कैट के बारे में बताती है तब ही हम देखते हैं कि एमा के फादर उस मरी हुई कैट को पॉन्ट से बाहर निकाल रहे थे हम एमा को देखते हैं जिसके फेस बर सरासा भी अफसोस नहीं था कि अगर वो इस गैट को बचा ली थी तो शायद ये बच चाती इसके फादर को देखते हैं जो इसके नियू बेबी सिटर का इंटरव्यू ले रही है वो इस बीबिसिटर के बिहेवियर को देखकर इसको हार कर लेते हैं एमा ने सिटिजनशिप एवार्ड के लिए अपलाई किया था वो चाहती थी कि ये एवार्ड उसी को मिले और तभी हम देखते हैं कि वो स्कूल में सब के साथ बहुत अच्छा बिहेवियर रख रही है वो कुछ बच्चों के साथ केल रही होती है तभी एक लड़की इससे टकड़ाती है एमा उस लड़की को उठाती है हम एमा को घर में भी देखते हैं जो स्माइलिंग की प्रेक्टिस कर रही थी अगले दिन एवार्ड मिलने का दिन था इसके फादर इसको एक अच्छा सा ड्रेस पहनाते हैं और इसको स्कूल की तरफ लेकर जाते हैं वहाँ पर बहुत सारे पैरंस एवार्ड सेरिमनी में आए हुए थी जहाँ पर टीचर ये नाउस करती है कि माईलो ने सिटिजनशिप के एवार्ड को जीता है वो अपने फादर को ये बता रही थी कि माईलो को ये एवार्ड मिला है और वो इस एवार्ड को डिसर्फ में नहीं करती थी, वो माईलो की इंसर्ट करती है और फिर अपने फादर से अपने इस बिहेवियर के लिए सौरी भी करती है फिर एमा माईलो को एक लिफ पर लेकर चाती है फिर कुछ देर के बाद माईलो कहती है कि हमें वापिस जाना चाहिए एमा माईलो के पास जाती है इसके बाद हमें स्क्रीन ब्लैक दिखाए चाती है कुछ देर के बाद हम माईलो के पैरंट्स को देखते है वो एमा के पास आते है क्या तुमने हमारी बेटी माईलो को देखा है एमा कहती है कि उसने काफी देर से उसको नहीं देखा तब ही वो लड़कियां जो कलिफ की तरफ से आ रही थी वो मदद के लिए चिन लाती है माईलो के पेरेंट्स भी उन बच्चों के पीछे जाते हैं वो जाकर देखते हैं कि उनकी बेटी पानी में डूप कर मर चुकी थी उसको सीपिया ट्रीटमेंट भी दिया चाता है मगर उसकी तो देथ हो गई थी अकले दिन प्रेकफास पर एमा के फादर उससे पोच्छते हैं वो कैसा फिल कर रही है अपने फ्रेंट के बारे में मगर एमा तो इस बात को मुकमल इग्नोर कर देती है कि जैसे उसे अपने फ्रेंट के मरने का बिलकुल भी दुख नहीं हुआ फिर उसे दिन एमा की बेबी सिटर भी घरा चाती है एमा रात को देखती है कि उसकी बेबी सिटर उसके फादर की मेडिसंस को देख रही थी वो सोचती है कि शायद ये इनको चुराना चाहती है फिर जब ये अपनी बेबी सिटर के साथ मुवी देख रही थी तो ये उसको बताती है कि मैंने देखा तुम मेरे फादर की मैडिसन्स को चुडाना चाहती थी तो ये कहती है कि अगर जो भी काम में तुम्हे कहूंगी तो तुम्हें वो करना होगा इसके बतले मैं अपने फादर को कुछ भी नहीं बताऊंगी इस बात पर बेबी सीटर को बहुत सदा गुसा आता है मगर फिर भी वो एमा की बात मान लेती है अगले दिन माईलो का फ्यूनरेल था जिस पर सबी लोग रो रहे थे तबी हम एमा को भी देखते हैं जो माईलो के पेरंट्स के सामने रो रही थी वो ये प्रिटन कर रही थी कि जैसे उनकी बेटी का मरने का दुख इसको बहुत सदा है एमा के फादर जो माईलो के पेरंट्स से बात करते हैं तो वो इनको बताते हैं कि माईलो का मैडल भी मिसिंग है एमा के फादर ये बात सुनकर बहुत सदा परेशान हो गए थे उसी रात एमा के फादर लांडरी के लिए जब एमा के रूम में कपड़े लेने के लिए चाते हैं तो वहाँ पर इनको माईलो का मेडल मिलता है तब ही इनको एमा पर शक हो गया था ये वहाँ पर कुछ पिक्स को देखते हैं जिसमें एमा कब से माईलो को घोर रही थी इनको अपनी बेटी पर शक हो क्या था अखले दिन एमा की टीचर उडिस आफिसर के साथ एमा के घर पर आती है वो आकर इसके फादर से बात करती हैं और बताती हैं कि कुछ बच्चों ने एमा को क्लिफ पर माईलो के साथ देखा था उसकी डेट से पहले रात को एमा के फादर एमा से पूछते हैं कि क्या तुम माईलो के साथ क्लिफ पर गई थी ये सिंपली कह देती है कि मैं तो नहीं गई ती इस बात पर एमा के फादर उसे कहते है कि कुछ लोगों ने तुम्हें माईलों के साथ क्रीफ पर देखा था इस बात पर इसको गुसा जाता है और वो कहती है कि ये बात आपको मिस्स जैलस ने बताई है और वो तो मुझे पसंद ही नहीं करती। नेक्स डे हम उसी बेभी सिटर को देखते हैं जो एमा के फादर की वर्किंग प्लेस पर चाथी है और वहाँ पर सिक्रेट पिने की परमिशन मांगती है जिस पर एमा के फादर उसे कहते हैं वो यहाँ पर स्मोकिंग नहीं कर सकती क्यूंकि यहाँ पर बहुत सारे केमिकल लिक्वर्स हैं बाद में यही बेबी सीटर जब एमा के साथ बाहर जाती है ताके यह दोनों खेल सकें तब यह देखती है कि घर के बाहर मिस्स एलिस की कार है बेबी सीटर एमा को बताती है कि इसके खिलाफ एक केस रखा दिया है ये कहा जा रहा है कि जब माईलों के देथ हुई थी तो क्लिफ पर तुम भी उसके साथ थी फिर बेबी सीटर एमा को खरके अंदर लेकर चाती है और इसको ट्रानी की कोशिश करती है और बताती है कि अगर तुमने ही ऐसा दिया है तो तुम्हें अलेक्रिक चेर पर बिठाया जाएगा इस बात कर एमा बहुत सथा डर जाती है मगर फिर भी वो एडमिट नहीं करती कि उसमें कुछ किया है अकले दिन हम बेबी सिटर को देखते हैं जो पूरे घर में एमा को ढूंड रही थी तब ही हमें रूफ पर एक वेस्ट को दिखा जाता है एमा की टीचर जो कि ड्राइव करकर अपने घर चा रही थी तब ही एक वेस्ट इनको डिस्ट्रैक करता है और फिरामन की कार की वेक सिट पर एक वेस्ट नैस देखते हैं जो के एमा नहीं उनकी कार में रुखा था उसने ये प्लाइन किया था कि किसी तरह इसकी टीचर की भी देथ हो जाये एकसिडेंट से एमा की बेबी सिटर भी वो मैडल देख लेती है जो के माईलो का मैडल था और अपो इस मैडल को ले जाकर एमा के फादर के रूम में लेंब पर लिटका देती है ताकि वो पकड़ी चाए एमा जब अपने फादर के रूम में आती है तो बो फौरण से उस मैडल को अपने पीचे चुपा लेती है एमा के फादर इस बात को नोटिस कर लेते हैं और फिर वो एमा को बहुत ही प्यार से अपने पास बिठाती है और कहते हैं कि बेटा ये मेडल तुम्हारे पास कहां से आया एमा खुँचे ही ये स्टोरी बना देती है कि माइलो ने खुद इसको ये मेडल दिया था अकले दिन एमा के फार जो पॉफिस जा रहे होते हैं तो ये रास्दे में थEREPIST को भी कॉल करते हैं क्योंकि ये चाहते थे कि ये अपनी बेटी को किसी साइक एक्टरिस को दिखाएं तब ही ये रास्ने में देखते हैं कि किसी का एक्सिडेंट हुआ है दूसरी तरफ हम एमा को देखते हैं जो अपनी बेबी सीटर से पूछ रही थी एमा इस मेडल को माईलो की मदर को रिटर्न कर देती है माईलो की मदर बहुत सदा कन्फ्यूस लग रही थी इस मेडल को लेते हुए तब ही वो एमा के फादर को बताती है कि मिसिस जैलिस की देख हो गई है कार एक्सिडेंट की बचा से एमा जब यह सुनती है तो वो ऐसा प्रिटेंड करती है वो रोने लग चाती है और कहती है कि वो उसकी फेवरिट टीचर थी अब जब यह अपने फादर के साथ घर वापिस आ रही थी नेक्स डे हम देखते हैं एमा के फादर जो के अपनी वर्किंग प्लेस पर काम कर रहे थी उनकी रूफ पर वेस नेस जो के पहले था अब वो गाइब हो चुका था और अब उनको ये शक हो रहा था कि शायद मिस्स एलिस की देथ में भी उनकी बेटी का हाथ है फिर हम एमा के साइक एक्ट्रिस को देखते हैं जिसकी एमा के साथ फर्स्ट मीटिंग थी आपको साइक एक्ट्रिस एमा के फादर को बताती है कि आपकी बेटी बिलकुल नॉर्मन बच्चों की तरह है उसको कोई भी प्राप्लिम नहीं है क्योंकि एमा ने इस साइक्ट्रिस को भी अपनी बातों से पागल बना दिया था नेक्स डे एमा के बेबी सिटर क्लोई उसको चाकर खहती है कि मैं तुम्हारी स्टेप मदर भी बन सकती हूं क्योंकि तुम्हारे फादर मुझे लाइक करते हैं इस बात पर एमा को बहुत ज़दा गुसा चाता है और वो जाकर अपने फादर से पूछती है कि एक क्लोई मुझे कह रही है कि वो मेरी स्टेप मदर बनना चाती है क्या आप उसको लाइक करते हैं इस बात पर इसके फादर इसको कोई भी आंसर नहीं करते और वहाँ से चले जाते है तब ही हम रात को देखते हैं क्लोई जब टीवी देख रही थी तो उसको आउट हाउस से शोर सुनाई देता है वो एमा को ढूनने के लिए घर से बाहर जाती है और बाहर जाकर एक शेड़ो देखती है ये फोरण से आउट हाउस में चले जाती है तब ही वहाँ पर आउट हाउस के कोई डोर बन कर देता है ये आउट हाउस में फस चुके थी और तब ही हम देखती है कि आउट हाउस में आग लग जाती है क्लोई जो के विंडो से देखती है बाहर एमा खड़ी थी और एमा ने ही इस आउट हाउस में आग लगाई थी क्लोई को मारने के लिए हम क्लोई को देखते हैं जो आग में चल कर वहीं पर मर जाती है जब ये बात एमा के फादर को पता चलती है तो वो चलती से फारफाइटर को बलाते हैं वो आकर चलती से आग पुचाते हैं मगर उस वक्त तक क्लोई की देथ हो गई थी इसके बात रात को अमा के फादर उसके रूम में आते हैं और उससे आकर पूचते हैं, क्या तुम ही ने माईलो को हर्ट किया था वो कहते हैं क्या बेटा मैं तुम्हें बचाने के लिए सब कुछ करूँ का मगर तुम्हें मुझे सच सच बताना होगा इस बात पर एमा अपने फादर को बताती है कि हाँ मैंने ही माईलो को नीचे गिराया था एमा के फादर इससे पहले बाली बेपी सिटर के बारे में भी पूछते हैं तो वो कहती है कि हाँ उसने मेरा गुसे से हाथ पकड़ा था जिस पर मैंने उसे स्टेर से धका दे दिया एंट पर उसके फादर उससे क्लोई के बारे में पूछते हैं अब एमा को और ज़्यादा गुसा आ गया था वो गुसे में चिलाती है कि हाँ उसने मेरी स्टेप मदर बनने की कोशिश की इस वज़ा से मैंने उसे भी मार दिया एमा के फादर को सब कुछ बता चल गया था कि ये सब कुछ उनकी बेटी ने किया है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे कि उनकी छोटी सी बच्ची इतने बड़े-बड़े क्राइम्स कर रही है एमा अपने फादर से कहती है कि वो आइंदा ऐसा कुछ भी नहीं करेगी मागर उसके फादर अब बहुत ज़्यादा डड़ गए थे नेक्स डे शेरिफ एमा के फादर को कॉल करता है वो कहते है कि हम एमा से मिलना चाहते है बर एमा के फादर एक्सक्यूस कर देते हैं कि वो बिमार है एमा के फादर बहुत ज़्यादा डड़ गए थे कि कहीं उनकी बेटी को पकर ना ले इस पचाए से वो इकने बेटी को दूर लेक हाउस पर ले गए थे हाउस के पर बहाँ पर इनका वैल्कम करता है इसी दिन शेरिफ दुबारा से एमा के फादर को कॉल करता है और उनको बताता है वो बताते हैं कि आग खुद बाखुद नहीं लगी थी बलके किसी ने लगाई थी एमा के फादर ने प्रोटेक्शन के लिए अपने घर में एक गन भी रखी हुई थी और वो ये सोच रहे थे कि वो इस गन का यूस कभी भी कर सकते हैं इस सिच्वेशन को खतम करने के लिए तब ही इसी रात एमा सारे स्टॉक्स को आन कर देती है ताकि इसके फादर गैस से मर जाएं घर के डोर्स को बंद कर देती है और खुद घर से बाहर चली जाती है तब ही एमा के फादर की आग खुल जाती है वो जब कैस को सेंस करते हैं तो वो समझ गई थे कि उनकी बिड़ी नहीं उन्हें मारने की कोशिश की है वो अपनी बेटी के पास जाते हैं और उसे पूचते हैं कि तुमने ऐसा क्यूं किया वो गुसर से कहती है कि अगर आप मर बैचाएं तो मेरी आंट बहुत अच्छी है, मैं उनके साथ रह लूँगी इसके फादर इसको बहुत ही आराम से घर में वापिस ले आते हैं और फिर रात को इसको हॉर्ट चॉकलिट में ड्रॉक्स टाल कर दे देते हैं नेक्सेन में देखते हैं कि एमा अपने फादर के सामने खड़ी है, जिसके हाथों में गन है वो अपने हाथों से अपने फादर को शूर्ट करती है मगर ये बुलिट इसके फादर को नहीं लगती तो वो बुलिट चाकर पीलों में लग चाती है सबी इसके फादर चाग जाते हैं और कहते हैं कि तुम अब तक कैसे चाग रही हो तो एमा कहती है कि आपने मेरी हॉर्ट चॉकलेट में ड्रग्स मिला दी थी जिससे कि मैंने अपनी हॉर्ट चॉकलेट को आप से रिपलेस कर दिया एमा अपने फादर को शूट करना चाहती थी मगर तब ही इसके फादर इसे गन चीन लेते हैं एमा जल्दी से 9-1-1 पर कॉल करती है और बात्रूमे जाकर छुप जाती है ये कॉल करकर बताती है कि इसके फादर इसको मारना चाहते है इनका गार्ड बे गन की आवाद सुनकर महाँ पर आ गया था ये आकर देखता है कि एमा बात्रूमे चुपी हुई है और इसके फादर इसको गन पॉइंट पर लेकर खड़े है गार्ड एमा को बचाना चाहता था बगर तब ही एमा के फादर अपनी बेटी को शूट करने की बजाए खुद को ही शूट कर लेते है एमा देखती है कि उसके फादर ने उसी के सामने खुद को शूट कर लिया था मुवी के लास निमे हम एमा की आंट को देखते हैं और इसी के साथी मुवी यहीं पर एंड हो जाती है